सबको जय यीशु की। प्रभु क्रिस्त में प्यारे भाइयों बहनों, नव जीवन का संदेश इस शीर्षक के अंतर्गत प्रतिदिन का ईश्वर का जीवंत वचनों को सुनने के लिए, उस पर मनन चिंतन करते हुए उसके अनुसार चलने का प्रयास करने की कृपा मांगने के लिए मैं आप सभी लोगों का हार्दिक स्वागत करता हूँ। और आज अगस्त की 12 तारीख है, शनिवार का दिन है। विशेष रूप से हम माता मरिया का आदर सम्मान करते उनकी मध्यस्थता मांगते हैं। और आज के इस दिन में प्रभु अपने वचनों के द्वारा मुख्य रूप से पहला पाठ जो विधि विवरण ग्रंथ अध्याय छः पद संख्या चार से आगे के प्रसंग में लिखा गया है और सुसमाचार संत मत्ती अध्याय सत्रह पद संख्या चौदह से बीस के प्रसंग के माध्यम से हम सबों के सम्मुख प्रस्तुत किया गया है। इस वचनों, इन वचनों के द्वारा प्रभु हम सबों से क्या कहता है, इस बात को हम सभी इस वक्त सुनेंगे। मुख्य रूप से आज के सुसमाचार के द्वारा प्रभु विश्वास पर जोर देता है, बल देता है और इसमें विश्वास की कमी का उल्लेख किया गया है। प्रभु के शिष्यों के जीवन में प्रभु के साथ रहने के बावजूद, प्रभु यीशु के द्वारा किए हुए तमाम चिन्ह चमत्कारों के बावजूद उनका विश्वास बहुत ही कमज़ोर था। और इस वजह से एक व्यक्ति जब प्रभु के शिष्यों के पास आया, उनका जब बेटा मिर्गी के दौरे से पड़ा करता था, अवधूत द्वारा सताया जा रहा था, प्रभु के शिष्य उसको ठीक नहीं कर पाए। प्रभु ने उसको तुरंत ठीक किया। जब प्रभु से, प्रभु के शिष्यों ने पूछा, हम लोग इसको ठीक क्यों नहीं कर पाए? प्रभु ने वहाँ पर उत्तर दिया, तुम्हारे विश्वास की कमी के कारण। यानी कि विश्वास होगा तुम, यानी कि अवधूतग्रस्त लोगों को छुटकारा दे पाओगे, विश्वास होगा तो सारी समस्या का समाधान ढूंढ पाओगे, विश्वास होगा बीमारी से चंगाई प्राप्त कर पाओगे, विश्वास होगा सब कुछ कर पाओगे। प्रभु यीशु मसीह यही बात अपने शिष्यों को बताता है। और आज के पहले पाठ में हम देखते हैं, या जहाँ पर बताया गया है, सभी मानव जाति से हे इज़राइल सुनो, हे इज़राइल सुनो, हमारा प्रभु ईश्वर एकमात्र प्रभु है। यानी कि वहाँ पर बताया गया है अनेक ईश्वर नहीं हैं, एकमात्र ईश्वर है जो आकाश, धरती और आसमान हम सभी लोगों का रचयिता है, जिसने हम सबों को बनाया है, वही एकमात्र ईश्वर है। और वहाँ पर बताया गया तुम अपने प्रभु ईश्वर की, ईश्वर को अपने सारे हृदय, सारी आत्मा और सारी शक्ति से प्यार करो, ये बात बताई गई। ये एक ईश्वर है, उस ईश्वर को ही मानो, जानो और उससे अपनी आत्मा से, शक्ति से और बुद्धि से उससे प्यार करने की बात हम सबों के सम्मुख आज के दिन में रखी गई है। ईश्वर से प्यार करना, ईश्वर को मानना, ईश्वर पर विश्वास करना हम सबों का परम कर्तव्य है। और आगे इस बात को बताया गया है, जो शब्द मैं तुम्हें आज सुना रहा हूँ वे तुम्हारे हृदय पर अंकित रहे। जो बात मैंने आज तुमको बताई है वो बात तुम्हारे हृदय में अंकित रहे, यानी कि एक ईश्वर है, उसके सिवा दूसरा कोई ईश्वर नहीं है, दूसरा कोई उद्धारकर्ता नहीं है, दूसरा कोई मुक्तिदाता नहीं है, एकमात्र प्रभु है जो हम सबों के लिए इस धरती पर आया, जो सूली पर मरा, हमारे पापों की सजा भोगी, जिसने मृत्यु को हराकर पुनर्जीवित हुए, वही हमारा उद्धारकर्ता मुक्तिदाता प्रभु है। उसी पर विश्वास करने की बात हमें बताई गई और इस बात को हम कभी ना भूलें, हमारे अपने दिल में अंकित रखें, इस बात को अपने दिल में हमेशा रखें, इस बात को ना भूलें, अपने ईश्वर से प्यार करें। आगे बात ये भी बताई गई है, तुम अपने पुत्रों को अच्छी तरह सिखाओ, घर बैठते, राह चलते, शाम को लेटते या सुबह उठते समय उनकी चर्चा किया करो। प्रभु का वचन ये बताता है, इस बात को अपने बच्चों को, अपने संतान को सिखाया करो। और चार अलग-अलग समय दिया गया सिखाने का, यहाँ पर बताया गया है, घर में बैठते वक्त, घर में जब एक साथ बैठ गए शाम के वक्त, वहाँ पर इधर उधर के आलतू फालतू बातें ना करें, बल्कि ईश्वर की बातों को अपने बच्चों को सिखाएं, बच्चों के साथ ईश्वरीय बातों को करें। परिवार का माहौल बहुत अच्छा होगा, पवित्र होगा, शुद्ध होगा। उसके बाद बताया गया राह चलते, राह चलते भी वहाँ पर हमें समय बर्बाद करने की ज़रूरत है। हम कहीं जा रहे हैं, यात्रा कर रहे हैं, वहाँ पर भी हम उस प्रभु पर ध्यान केंद्रित करते हुए, उसके वचनों पर ध्यान केंद्रित करते हुए और एक दूसरे के साथ इस बा-, ऐसी बातों को किया करें जो फ़ायदेमंद है, लाभदायक है, सकारात्मक है। आगे लिखा गया शा-, शाम को लेटते समय, शाम को, शाम के वक्त, शाम को लेटते समय, लेटने जाओगे पूरा दिन समाप्त करने के बाद, दिनचर्या ख़त्म करने के बाद, उस वक्त भी ईश्वर की बातों पर मनन चिंतन करते हुए अपने बच्चों के साथ, अपने संतानों के साथ उसको साझा करो, ये बात बताई गई है। चौथी बात बताई गई है, सुबह उठते समय, सुबह उठते समय, सुबह उठते ही उस ईश्वर को याद करो, उसकी स्तुति आराधना महिमा करो, उसका धन्यवाद दो। इस प्रकार से सुबह और शाम राह चलते या घर में बैठते इन बातों की चर्चा किया करो। किन बातों की? कि एक ईश्वर है, एक ही उद्धारकर्ता मुक्तिदाता स्वामी है, उसके सिवा दूसरा कोई नहीं है। उससे दिल से, मन से, आत्मा से, शक्ति से प्यार करने की बात की, अ, चर्चा करने के लिए बताया गया है। और इस, इस बात को बताया गया, तुम उन्हें निशानी की तरह अपने हाथों पर अपने तावीज़ और तावीज़ की तरह अपने मस्तक, मस्तक पर बांधे रखो और अपने घरों के चौखट तथा फाटकों पर लिख दो। ये बात यानी कि कितनी महत्वपूर्ण बात हम सबों के सम्मुख रखी गई है। और आज के सुसमाचार में हम देखते हैं एक मनुष्य प्रभु के पास बड़े विश्वास के साथ आता है, क्योंकि उसका, अ, बेटा, अ, मिर्गी की दौरा की वजह, दौरा पड़ जाने से कहीं तकलीफ़ों में था। यह व्यक्ति बड़े विश्वास के साथ प्रभु यीशु के पास आता है और कहता है, घुटने टेक कर बोला, मेरे बेटे पर दया कीजिए, उसे मिर्गी का दौरा पड़ा करता है, उसकी हालत बहुत ख़राब है और वह अक्सर आग या पानी में गिर जाता है। यानी कि मिर्गी का दौरा, यानी कि उसके साथ साथ उसके अलग कॉम्प्लिकेशंस, आग में पानी में पड़ जाना, कितनी परेशानी उस आदमी को झेलनी पड़ती है। उसने अपने बेटे को लेकर, इस बेटे को लेकर वह प्रभु के पास बड़े विश्वास के साथ आता है कि प्रभु के पास ही इस समस्या का समाधान है। और प्रभु क्या करता है, प्रभु तुरंत, प्रभु ने अबदूत को डांटा, ईसा ने अबदूत को डांटा और वह लड़के से निकल गया। जैसे ही प्रभु ने आदेश दिया, डांटा, निकलने के लिए आदेश दिया, तुरंत निकल गया। और उस व्यक्ति ने इस बात का भी एक जिक्र किया, मैं इस बात, इस लड़के को लेकर तुम्हारे शिष्यों के पास आया, लेकिन वो इसको ठीक नहीं कर पाए। जब शिष्यों ने पूछा हम क्यों नहीं कर पाए, आपने डांटा और निकल गया। प्रभु ने कहा तुम्हारे विश्वास की कमी से। विश्वास का कम, कमी सबसे बड़ा यहाँ पर सवाल मुद्दा है। आज के सुसमाचार में मनन चिंतन करने के लिए प्रभु के शिष्यों के जीवन में विश्वास की कमी थी। आज के दिन में भाइयों बहनों, हम सबों के जीवन में हो सकता है विश्वास की कमी है, विश्वास का अभाव है, जिस वजह से हम लोग बहुत कुछ काम नहीं कर पा रहे हैं। हमारे मिनिस्ट्री हम शायद नहीं कर पा रहे हैं। हमारे पास भी लोग आते होंगे बीमार, लाचार, अवधूतग्रस्त, बंधनों में जकड़े हुए लोग आते होंगे, लेकिन हम उनके समस्या का समाधान नहीं दे, दे, दे पाते हैं। हो सकता हमारे प्रार्थना में जीवन में हमें कमी है, विश्वास के जीवन में कमी है, अलग-अलग प्रकार की कमी के वजह से हम प्रभु की सेवा कार्य नहीं कर पा रहे। इसलिए आज के दिन में हम सबों के लिए महत्वपूर्ण मुद्दा है सोचने के लिए, समझने के लिए, और इस बात को हम अपने जीवन में दोबारा या अधिकार को हासिल करते हुए प्रभु के सेवा कार्य में आगे बढ़ने के लिए हम सबों के लिए महत्वपूर्ण विषय है। इसलिए भाइयों बहनों, आज के दिन में हम लोग विशेष रूप से प्रार्थना करें कि विश्वास का विशेष वरदान प्रभु हमें प्रदान करें। विश्वास के द्वारा प्रभु ने कहा हम सब कुछ कर सकते हैं, इसलिए वो विश्वास होगा तो सब कुछ हम कर पाएंगे। इसलिए प्रभु से हम आज के दिन में प्रार्थना करें। सर्वशक्तिमान पिता परमेश्वर, धन्यवाद देते हैं आज के दिन के लिए, आज के वचनों के लिए। वचनों के द्वारा प्रभु आपने हम सबसे बातें की हैं, विश्वास की आवश्यकता को आपने हमारे सम्मुख रखा है। हमारा विश्वास भी बहुत बहुत कमी, कमज़ोर है, इसलिए प्यारे प्रभु जो आपसे विनती करते हैं विश्वास का वरदान हमें प्रदान कर, ऐसा वरदान जिसके द्वारा हम सब कुछ कर पाएंगे। विश्वास के द्वारा एक आशा उम्मीद लोगों को दिला पाएंगे, लोगों के समस्या में, बीमारी में उनको चंगाई प्राप्त करने के एक माध्यम हम सभी बन सकें। इसलिए प्यारे प्रभु जी, हम सबों का विश्वास का वरदान प्रदान कर दुआ करते हैं उद्धारकर्ता यीशु मसीह के नाम से, आमीन।